एक प्रसन आया है बहुत important बहुत महत्मुन प्रसन है बुद्ध ने अपनी पत्नी को क्यों छोड़ा और बोधी प्राप करने के बाद उन्होंने अपनी पत्नी को क्यों नहीं अपनाया लॉजिकल है अच्छा प्रसन है इस प्रसन से मैं एनकाउंटर हुआ था बश्पन में बश्पन में एक वार हम ऐसे ही बात कर रहे थे तो एक जो अबॉद्ध था उस अबॉद्ध ने उस समय ये प्रसन मुझ से किया था कि गौतम बुद्ध अपनी पत्नी को छोड़के भागे तब मैं छोटा था और मेरे पास में जानकारी का भाब था मैं उस समय जवाब ने दे पाया अगर ये प्रसंद मेरे मन में अटका रहा कि बुद्धत प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्ध अपनी पत्नी को भाग गे छोड़ कर ये कारे अच्छा नहीं है क्योंकि पत्नी से शादी उन्होंने की है जुम्मेदारी है आप दुनिया को अगर उपदेश दे रहे हैं जानकाई दे रहे हैं तो पत्नी को छोड़ के कैसे भाग सकते हैं दुनिया का भला करने जा रहे हैं तो पत्नी को कैसे छोड़ सकते हैं क्या पत्नी दुनिया में नहीं आती मगर जब मैंने धम को अच्छी तरह से जाना सुरू किया और धम के वारे में scientific way में और जो अच्छी तरह से जैसे डॉक्टर अंबेट करने भी बदाना सुरू किया और भी लोगों से तो मैंने जाना कि इसका आंसर बहुत अच्छा और वाजिव है आज जब ये पसंद किसी ने पूछा तो मैं इसका आंसर आपको करता हूँ ये बात गलत है कि गौतम बुद्ध रात के अंधेरे में अपने नवजात बच्चे राहूल को छोड़ कर और अपनी पत्नी को किवार खोल कर देखते हुए और रात में महां से एसकेप होगे, भाग गए, निकल गए या छोड़ गए ये बात बिल्कुल गलत है ये गलत इसलिए है क्योंकि कपिल वस्तु कोई बहुत बड़ा नहीं है और उस समय जाने आने का साधन भी इतना जादा नहीं है और सुद्धोदन की पकड़ बहुत दूर तक है क्योंकि सुद्धोदन बहुत रिच फैमिली से है उनके पास सच ज़्यादा खेते हैं, सच ज़्यादा संसाधन हैं सच ज़्यादा उनके पास में आदमिया काम करने वाजे है क्योंकि साक्य जो कुल है कपिल वस्तू का साक्य गण है वो गण वेवस्ता के तहयते तो सुद्धू दिन वहां की राजा तो नहीं है मगर उनकी हैस्टियत वहां बहुत उंची है और उनको सभी लोग आसपास जानते भी है यहां तक कि राजा बिंबी सार भी उनके मित्रों में से आते हैं तो जो उनके पुत्र हैं उनको सब जानते हैं तो सिध्धात गौतम बुद्ध जाएंगे कहां जहां भी जाएंगे खबर आ जाएगे कि वहाँ सिध्धात गौतम बुद्ध है और सुद्धातन जाके उनको ले आएंगे या जो उनकी पतनी है वो वहाँ चले जाएंगे या उनकी माता है या गाउवाले चले जाएंगे जाके ले आएंगे तो भागने का प्रसंद नहीं है दूसरी बात यह है कि जो सिद्धात है सिद्धत बोलते हैं पाली के अंज़, जो सिद्धत गौतम है, सिद्धत गौतम बहुत सुल्जे हुए व्यक्तितु के धनी है बच्पन से, बहुत चिंतनसील हैं और उन्होंने 11 साल के उमर में ध्यान भी लगाया जो अपने आप लगा, बले महनती हैं और कभी घबाया नही किसी भी चीज से, और हर चीज का गलत का वो विरूद करते हैं, और सही का समर्थन करते हैं, ये उनकी आज़त में रहा है, क्योंकि वो संत्पुरुस बच्पन से हैं, तो वो ऐसा निच्च या ऐसा छोटा वैवार नहीं करेंगे, कि अपनी पत्नी को और अपने पुत्र व रात में छोड़के निकल जाएं, हुआ यूँ कि जो बीच में रिवर थी, उस नदी का पानी लेने के लिए, क्योंकि धान की फसल बहुत मुख्य थी, और धान को पानी की ज़्यादा आउशक्ता होती है, तो धान एक समय बोय जाता था, इधर उनका गलराज्य था, साक्य गलराज्य साक्य संग और नदी के दूसरी पार था, कोली, जो कोली राज था या कोली राज, और ये ध्यान देने की बात है, कोली जो उनका नदी पार का शाशक था, या कोली लोग थे, वो उनके रिस्दार भी थे, क्योंकि उनकी जो पत्नी थी, वो कोली थी, तो आपस मे द्रिजदारी भी होती है. तो कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ज़ादा माधर मचको हीए मगर पानी को लेकART को लेके, पहले ऊजदानों फानी ले, ये चोटी मोटी घटा की आप बहुत हो गई इन खाला है बहुंत बड़ी हो गई है, यूध होने वाले हैं बार बार होता है इसको पार्मरेंट खतम करें और हम एक वार उनसे जुद्ध करते हैं पानी के लिए और आपके हम उनसे अपनी बात मनवा करें बुद्ध ने सिद्धात गौतम ने मना कर दिया क्योंकि 20 साल से उपर की आयू के हर व्यक्ति को कंपल सरी सैनिक होता था कंपल सरी उसको जान के लिए जो भी व्यक्ति 20 साल से उपर होगा साक्य में उसको सैनिक की तरह विहब करना पड़ेगा सैनिक का काम करना पड़ेगा और जो साक्य संग है उसकी बात माननी पड़ेगी तो सिध्धात उससे बंदे हुए थे और वो मना नहीं कर सकते थे मगर उन्होंने युद्ध करने के लिए मना कर दिया उन्होंने कहा कि हाला कि संग मेरे साथ नहीं है संग का मतलब जितने लोग है उनका जो सुझाब है वो युद्ध करने का है और मेरी बास से फरक मी पड़ेगा मगर फिर भी मैं युद्ध में नहीं जाओंगा मेरा दड़ निश्च है क्योंकि पानी की कीमत खून से जादा नहीं है और उससे जादा इंपॉर्णेट होता है पानी नहीं होता है कम पानी मिल जाएगा कोई समस्या नहीं है वो जादा ले ले तब उन्होंने ये कहा कि अगर आप संग के नियम नहीं मानेंगे साक्य संग की नियम नहीं मानेंगे तो आपको दंड मिलेगा और तीन प्रकार का दंड है पहला दंड तो ये है कि आपको युद्ध करना पड़ेगा कमबसरी जिसके लिए आपने मना कर दिया दूसरा दंड ये है कि आप या तो मिटू दंड सुरकार करें और या देश निकाला लाएं यानि साक्य संग से वहाँ निकल जाएं हमेशा के लिए और तीसरा ये है कि आपके सारे खित जब्त कर दिये जाएंगे और आपको वैस्कृत किया जाएगा ब्रहम दंड दिया जाएगा आपको ignore किया जाएगा, कोई आपसे बात नहीं करेगा देश निगला एक तरह से आपको हो जाएगा तो पहली बात के लिए उन्होंने साफ मना कर दिया कि वो युद नहीं करेंगे और जो आखरी बात थी कि जिसमें जमीन ज़जा तो वो जब्त हो जाएगी और घरवालों से कोई नाता नहीं रखेगा वो संग से निश्काच हो जाएगे ये इसके लिए उन्होंने मना कर दिया क्योंकि मना मैंने किया है उन्होंने कहा कि मना मैंने किया है इसलिए अपरादी मैं हूँ दंड मैं लूँगा माता पिदा को दंड देना खी नहीं है तो दो बातों में से बीच वाली बात रहे कि या तो मितु दंड और या फिर उनको देश निकला तो उन्होंने कहा कि जो आपको स्विकार हो वो आप देदें मैं उसको ले दूँगा तो में तु दंड दें या देश निकला दें जब बीच वाली बात के लिए बात थे हुई तो उस समय साख के संग के अंदर एक दिक्कत आई क्योंकि कौसल राज जो था कौसल नरेश जो था साख के संग वेसगर राजय था मगर कौसल नरेश के अधिनाता था अगर हम तेरे को निकालेंगे सिध्धाद यहां से या तेरे को मतु दंड देंगे तो कौसल नरेश हमें तुमार देगा तो सिध्धाद गोतम ने ये कहा कि फिर इसको पाई ये है कि मैं देश निकला अपनी मज़िसर लेता हूँ और मैं परवजज़ा ले देता हूँ परवज़ा का मतलब है कि मैं परवज़ित हो जाता हूँ मैं सादू संत वाली जो डैसे घर छोड़ देता हूँ और अपना ग्यान खोज में निकल जाता हूँ तो आप फिर इससे बच जाएंगे तो उन्होंने का ये ठीक है, आप यहां से पवज़ा लेके चले जाओ, इससे संगे नियम भी बचेंगे और हमें कौसल नरेश का किसी वैसे गुस्टे का शिकार भी नहीं होना पड़ेगा जब ये बात ते हो गई तो वहीं सवासे एक व्रक्ति उठा और उसने ये कहा कि अगर कौसल नरेश को ये पता चला कि सिद्धत गौतम ने पवज़ा ली हर वो चला गया और तभी हमने युद्ध किया है तो वो दोनों को अटेश कर लेगा, दोनों को संबंद इस्तापित कर लेगा वो समझ जाएगा कि सिद्धत गौतम ने मना किया होगा, इसलिए उसको देश निकाला दे दिया, इसलिए उन्हें उन्हें युद्ध किया है तो अब हम युद्ध को कुछ समय बात करेंगे, ये बात भी तैह हुई, ये प्रस्ताप अच्छा था ये सारी बात है होने के बाद में, सिद्धत गौतम मुझ जब घर पहुंचे तो ख़बर पहले ही पहुंच की घर पे, तो सुद्धोदाना और उनकी पत्नी और उनकी जो माता गौतनी बहुत रोए, और जो उनके चाचाता हुथे बहुत रोए, कि एक लड़का इसकी बहुत जरूरी होता है, और बाकाइदा वहाँ पबज्धा की त्यारी हुई, उन्होंने वहीं वस्त बदले और वहीं सारा काम करके, चुकि साम तक निकलना था, और वहाँ से अपने घोड़े को और एक व्यक्ति साथ में जो च्छनक था, उसको लेके और वहाँ से चल दि कोई व्यक्ति पैदल चलेगा, घोड़े चलेगा, तो पूरी आसपास के एरिया में दो सेकंड में अफ़ता चल जाएगा, आने जाने वाले आदमी के महा सिधात गौतम है, और सुद्धोधन को बाद में भी ये ख़ब रहती थी, कि अब राजा बिनमी सार के एरिया में है अब राजगीर में हैं, अब यहां तपस्या करें, वहां तपस्या करें, उनको लगातार ख़बरें आती देती थी, जब उनको बुद्धत प्राप्त हो गया तो उनको पता था कि अब बुद्धत प्राप्त हो गया है, और उनको बुद्धत प्राप्त हो गया है, और उनक पत्नी के पास दुबारा उसको क्यों नहीं अपनाया या क्यों नहीं आये सुद्धोधन के बलावे पर वो आये जरूर आने के बाद में पूरे परिवार से मिले भी भिकुर संग में सारी पुत्र और महा मोगलानूं के साथ थे उनकी जो पत्नी थी रुमन देई वो नहीं आई उन्होंने मना कर दिया उन्होंने कहा कि अगर मैंने जीवन में कुछ किया होगा कुछ अच्छा किया है और मैंने कोई जीवन में गलत काम नहीं किया है तो सिध्धात गौतम उसे मिलने मेरे कक्ष में आएगी सिद्धात गौदम ने पूछा कि रुम्मन दही कहा है तो उन्होंने कहा कि वो उधर है दूसे कमरे में और उन्होंने जैसे जैसे यह पता चला कि आपने बाल काट दिये जैसे पता चला कि आपने खाने कर दिया उन्होंने खाने कर दिया जैसे पता चला कि आप आप जमीन प किया है यह सोचने वाली बात रूमान देई या जो या सौदराबाद में नाम दिया जाता है क्योंकि उन्हें को खबर आती रही इसका मतलब है कि सिद्धात गौतम बुद्ध की जितनी बात थी वो कोई नहीं को लेकर आ रहा है तो वो टच में थी इसलिए भागने का प्रसंद होता नहीं तो वो सारी पतकोर महा मोगलान को लेके जब वहां मिलने के लिए गए तो वो रोई और रोके उनसे चिपट गई उन्होंने कहा सिद्धात गौतम बुद्ध ने क्योंकि मैं अब राग और देश से मुक्त हो चुका हूं इसलिए मेरी तो कोई समस्या नहीं है मगर वो राग करने लगी चुपट गई और फिर बाद में उनको होस आया कि बावर भी लोग हैं तो वो फिर शांत होई शांत होने के बाद में फिर उनके जो राग दूए से थोड़े कम हुए और बुद्ध ने उन सभी को धम दिया सुद्धो धन सगदा कामी तक हो गए सोता पन हुए स उनकी माता थी वो भी अरत हुई तो इतना उन्होंने सभी को वहाँ घ्यान दिया धम दिया कि आसपास में बहुत साई लोग अरत हुए और धम प्रकास उससी दिन से मनाते हैं क्योंकि प्रकास धम का इतना जाता फैलाया उसी को दिपावडी बोलते हैं जो व्यक्ति राग और हरत होना और बुद्धत होना में उनके अंदर जो सबसे बड़ा राग होता है जिसको हम राग बोलते हैं जो हमारा काम वासना होती है काम वासना पूरी तरह से जीरो हो जाती है सारी वासना जीरो हो जाती है काम वासना जीरो हो जाती है और वो जनेरेट भी नहीं तो पत्नी या कोई स्त्री या कोई बच्चा या कोई खाना या कोई पीना या सुनना या गाना या नहाना या लेप या जो भी चीज़ दुनिया में वह सब उनसे दूर हैं उनको देखते हैं जानते हैं मगर वो उन पर असर नहीं डालती है असर कैसे नहीं डालती है जैसे आपकी पतनी या आपका पती अगर बीमार होता है या आपका बच्चा बीमार होता है तो खाली ये ख़बर सुनते ही कि वो बीमार है आपके सरीर में कुछ हल्चन होने लगती है. आपकी पतनी है या आपका पती है जैसे आप पती पतनी का नाम अगर मन में भी लेके आएंगे तो कुछ सरीर में राष्शने कियाएं अलग से होने लगेंगी आपका जो सौफ्रेर है वो एक्टिवेट हो तो अपना के अपनाने का या अपनाने की बात का कहीं सवाल नहीं होता क्योंकि अपनाया जाएगा जब जब सामने वाले के पास में कोई प्रितिक्रिया हो बुद्ध के पास तो कोई प्रितिक्रिया नहीं है जब कोई प्रितिक्रिया नहीं है और कोई क्रिया नहीं है तो अपनाने का सवाल उखता है नहीं है ये बात रुम्मन देई को जब वो अरत होई तब उनको सौनने आ गया अरत होने की बात क्यों कि हर एक individual अलग-अलग होता है हर एक व्यक्ति अलग होता है जब वो पैदा होता है मगर कोई व्यक्ति जो बुद्ध नहीं है जो अरत नहीं है और वो अपनी पतनी को छोड़ दे या वो लिप्त रहे बहुत अच्छे-चे कपड़ों में बहुत अच्छे-चे खानों में या उसकी इक्छाएं बहुत ज़्यादा जागृत हों या कम जागरित हो या वो बहुत ज़्यादा राग देश और मोह में पड़ा रहे हर्ची जिसको चाहिए या वो ऐसी बाते करें जो किसी के नुकसान दायक हो या वो ऐसी बात करें किसी के लिए फाइदेवन्द हो या वो चेहरे पे बहुत सारे भाव लेके आये या उसकी आनकों में बहुत सारे आखें कुई बता देती हैं जब आखें मन के अंदर बहुत सारे आखें आखें जाता है बताते हैं कि मन का जो टेलिजिन है वो आखें है जो आपके मन में है वो आखों में आ जाता है और उसके बाद में वो ये कहे कि नहीं मैं सादू हूँ संथ हूँ तो फिर सोचना पड़ेगा क्योंकि सादू संथ जो नेचुरल होते हैं वो सब चीजों को छोड़ेंगे तो सबसे आखिर में पत्नियों छोड़ते हैं या पती को छोड़ते हैं अगर वो सब चीजों को रखते हैं तो पती पत्नी उनके उतनी पास होती है जितनी बादी चीजों होती है धन्यवाद